नमस्कार दोस्तों, मैं अपने यूट्यूब चैनल ज्योतिश वानी पर आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल पर डैनिक राशिफल, सापताहिक राशिफल, मासिक राशिफल, वार्शिक राशिफल, ज्योतिश और मानव कल्यान पर आधारित वीडियो अप्लोड की जाती हैं। दोस्तों अगर आपको मेरा चैनल पसंद आये तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें। हर कोई अपना आज का राशिफल जानना चाहता है। इसलिए हम आपके लिए आज का राशिफल लेकर आए हैं। आज के राशिफल में करिय, व्यवसाय, स्वास्थ्य, परिवार और दोस्तों के साथ रिष्टे, प्रेम जीवन और दिन भर में होने वाली घटनाओं के बारे में भविशेवानिया शामिल है। इसके अतिरिक आपकी राशि के आधार पर उपाई भी सुझाए गए हैं। अगर आज यानि 5 अगस्त 2024 सोमवार को आपका जनम दिन है तो सबसे पहले आपको मेरी ओर से जनम दिन की बहुत-बहुत शुब कामनाए और साथ ही अगर आज आज आपकी शादी की सालगिरा है तो आपको शादी की सालगिरा की बहुत-बहुत शुब कामनाए आज सावन क होने के कारण पूरी स्रिष्टी का संचालन भगवान शिव के हाथों में होता है इसलिए इस माह में सभी शुब मांगलेक कार्यक्रम में भोलिनात की कृपा बनी रहती है इस दोरान कुछ खास उपाय करने से धन लाब के योग भी बनते हैं जानिये आज का अपना राशिफल सबसे पहले जानते है सावन का तीसरा सोमवार मेश राशी के लिए कैसा रहेगा मेश राशी वालों के लिए आज का दिन बहुत उत्तम सिधा होने वाला है आज आपके बारे में प्रगती देखने को मिलेगी रुके हुए कार्या जल्दी जल्दी पूरे होते नजर उनमें भी हलचल होगी आज का विशेश उपाय दही सफेद कपड़ा चीनी और दूधादी को दान करें शुब अंक 11 शुब रंग परपल अब जानते हैं सावन का तीसरा सोमवार व्रिशब राशी के लिए कैसा रहेगा व्रिशब राशी वालों के लिए नए ज्यान का परिख रही है आज का विशेश उपाय शिव रक्षा स्तिरोत का पाथ करें शुब अंक 9 शुब रंग डाप प्राउंग अब जानते हैं सावन का तीसरा सोमवार व्र मिठुन राशी के लिए कैसा रहेगा मिठुन राशी वालों के लिए आज का दिन शुब शंकेत लेकर आज के दिन आपको आशा से ज्यादा प्राप्ती होगी। जिस काम के लिए आपने सोचा भी नहीं था। उसे काम का अफसर आपको प्राप्त हो सकता है। आज का विशेश उपाई शाम को काले तिल और कच्छे चावल को मिला कर दान करें। शुब अंक, ग्यारा, शुब रंग, पिंक। अब जानते हैं सावन का तीसरा सोमवार करक्राशी के लिए कैसा रहेगा। करक्राशी वालों के लिए आज का दिन सूर्य चंद्र की यूती से शुरू हो रहा है। जिसके प्रभाव से आपका मन कभी निराश तो कभी चंचल बना रहेगा। मन के भावों को नियंत्रन में करने की कोशिश करें। आज का विशेश उपाई चंदन का टीका और सफेद कपने धारन करें। शुबहंक, दस, शुबरंग, सिल्वर। सब्सक्राइब नाव इन प्रेस दे बेल आइकॉन। अब जानते हैं सावन का तीसरा सोमवार सिंग राशी के लिए कैसा रहेगा। सिंग राशी वालों के लिए लग्म में बुद्श शुक्र का गोचर निरंतर बना हुआ है, जिसके प्रभाव से आपकी वानी का असर लोगों के मन में छा रहा है। आपकी वानी की मधुरता आपको कीर्ति पद और प्रतिष्ठा की प्राप्ती करवाएगी। आज का विशेश उपाए, चंदन, अक्षत, दूद, धतूरा, गंगाजल, बेलपत या आंकड़े के फूर चराएं। शुब अंक, 19, शुब रंग, ब्राउं। अब जानते हैं सावन का तीसरा सोमवार क कैसा रहेगा। कन्या राशी वालों के लिए समय लगातार संगर्श करने का बना हुआ है। इस समय में आपके द्वारा किये गए कारे आपके भविश्य पर गहरा असर डालने वाले हैं। यदि आप शेर मार्केट में इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो आज का दिन आपके लिए लखी साबित होगा जरूर से ज़्यादा खर्च न करें। कर्च बढ़ाने की संभावना है। आज का विशेश उपाए भगवान शिव की प्रदोश काल में अराधना करें। शुब अंक, सोला, शुब रंग, केसरी। अब जानते हैं सावन का तीसरा सुमवार व्रिश्चेक राशी के लिए कैसा रहेगा। व्रिश्चेक राशी वालों के लिए लग्म के स्वामी का सब्तम भाव में गोचर करना शुब संकेत दे रहा है। मंदल के प्रभाव से आपके निद्रित्व करने की क्षमताय प्राप्त हो रही है। समाज में समाज सेवा के अफसर प्राप्त होंगे। आज का विशेश उपाई शिव पुरान का पाठ करें या सुनें। शुब अंक, शप्पन, शुब रंग, डाक रेड। अब जानते हैं सावन का तीसरा सोमवार धनु राशी के लिए कैसा रहेगा। धनु राशी वालों के लिए आज का दिन सामान्य रहने वाला है। आज का दिन बहतरीन हो सकता है परंतु गुरु के साथ युद्ध में काम करने से आज का दिन सवर सकता है। आज का विशेश उपाई, पूजा के दोरान शिवलिंग पर लोग चड़ाएं। अब जानते हैं सावन का तीसरा सोमवार मकर राशी के लिए कैसा रहेगा। मकर राशी वालों के लिए लग्म की स्वामी का धान भाव में गोचर करना शुब संकेत दे रहा है। आज आपको आकस्मिक धन की प्राप्ती हो सकती है। परंतु कुटुम भाव में शनी का होना घर में किसी के आसपास होने की ओर संकेत कर रहा है। आज का विशेश उपाई भगवान शिव का गन्ने के रस से अभिशेक करें। शुब अंक 27, शुब रंग, ग्रेव अब जानते हैं सावन का तीसरा सोमवार कुम राशी के लिए कैसा रहेगा। कुम राशी वालों के लिए लग्म में शनी का गोचर शुब है, जो लोग लंबे समय से रोजगार की तलाश कर रहे थे। उनके लिए रोजगार से जुड़ेक शेत्र में सफलता प्राप्त होने का योग बन रहा है, परन्तु आपको अपना आलसिय त्याग ना होगा। अब जानते हैं सावन का तीसरा सोमवार मीन राशी के लिए कैसा रहेगा। मीन राशी वालों के लिए लग्ण में राहू का गोचर मानसिक चिताओं को देने वाला है। केतु की स्वतंत्रता द्रिष्टी होने से राहू आपको उन्नती भी प्रदान कर सकते हैं। मन को नियंत्रल में रखे तभी ये सब हो सकता है। आज का विशेश उपाए, अगर आप पैसो की तंगी का सामना कर रहे हैं, तो आज शिवलिंक पर दूद चड़ाएं। आशा करती हूँ आपको आज का राशिफल अच्छा लगा होगा और आप ये जान पाए होंगी कि आज आपका भाग्योदे होगा या नहीं। इस वीडियो को लाइक करें और हाँ अपने दोस्तों और परिवार के साथ शेयर करना ना भूलें जिससे सभी अपना राशिफल जान सकें। यदि आप अपनी किसी भी समस्या का समाधान चाहते हैं तो अपनी कुंडली दिखाने के लिए दी गई वेबसाइट पर जाकर अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। दोस्तों, कल का राशिफल जानने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल जियोतिश वानी को आज ही सब्सक्राइब करें और स्क्रीन पर दिखाए दे रहें बेल आइकॉन को अवश्य क्लिक कर दें। जिससे आपको मेरे आने वाली सभी विडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहें। राधे राधे